इसमें सेकें उसमें होता है हमारे पास कंप्लीटिंग के थर्ड वन होता है हमारे पास बाइक फार्मिला अब इसमें सिंपल हमारे पास उसने यह दिया होगा कहता है मतलब इन शौर्ट यह पूर्य का पूर्ण दे दिये चारों के चार्ट जीरों से लेकर यह सार्कल कंप्रीट करने के बाद इधर ही आएगा दोबारा तो अब हमने देहना है साइन एक्स की वैल्यू साइन एक्स बेसिकलिए मारे पास क्या है माइनस अंडरूट 3 बाई 2 अब यह आज़ीज है यह माइनस ज़स का शोओ करता है यह किस कारणा में है अब साइन माइनस किसमे होते हैं यह आपको अकल बताया था कि यह चीज आपने याद रखनी है गाल पॉज्टिव, साइन पॉज्टिव, टैन पॉज्टिव, कोस पॉज्टिव. अब ये देखें, साइन नेगटिव किस किस में होगा? थर्ड एन फॉर्थ क्वार्डर्ट में. जब 3rd और 4th quadrant में हमारे पास यह होगा negative तो हमने 3rd और 4th quadrant में ही इसकी values चेक करनी है कि value 3rd और 4th quadrant में कौन से आएगी जो 1st quadrant में angle होगा वो हमारे पास होगा reference angle उस angle को हमने use करने है वह यूज करने का मैताद आपको बताया था कि अगquet हमारे पास सेकंड कौराइंट में आता है कोई डान में होते ही इसकी वैलियू तो भूम करने के लिए हमने आई फ्लास थीटा करना है जब दयंका पाई प्लस थीटा जा फोर्थ कोड़न में जाएंगे तो टू पाई पास आती है किस पर पाई भाई थ्री पे यह 60 पर होती है इसकी वैलिए ना पाई भाई थी प्लस थीटा जो भी रैफरेंस एंगल होगा और फोर्थ में टू पाई माइनस थीटा उनको ऐसे करेंगे तो हमारी पास रिकॉयट सुलूशन आजएगा वो सुलूशन हमने सुलू में लिखते हैं हाफजाब प्लियर है है हाफजाब है तो इसको सुनने नहीं रहा है उन्हें उसके वह नेट का जो प्रोब्लम हाँ नेट का इश्वार है उसका चलिए नेक्स्ट करते हैं कि हाफजाब लगता दोबारा आगी है है अच्छा भी पहला कौचा हमारे पास है पूरा अब इसका सेकंड को सेकंड पार्ट देख लें इसमें सेकंड पार्ट में हमारे पास आयेगा को सीकेंड आपको पता है है किसका साइन का साइन का वन ओब सांग टीटा इक workshop टू तो यह धनु का सायं सीट की वेङली इसे क्या निकलती है तो थीटा की वैज़ा निकलेगी शाइं इन्वर्स वन भाई टू तो थीटा की वैवली हूं हुमारे पास फॉनन बाई ट्व कब होती है वर पाई रस थीए वॉनन आ गया हमारे पास अभी इसकी वैलिका इन्ट नो में पता है करते हैं तो यह विभिया पाई माइनस रेफरेंस एंगल किया तो वह चाहिए हमारे पास डिक्षी सफ्सलिशन मरें इसका क्लियर हो गया नेक्स्त ये सर अब इसका जो थर्ड थार्ड पार्ट ने वो अगेन कहरे है कि शीकंट शीकंन एक्स एक्वल टू माइनस 2 तो सिर्ट किसका राचर uh 슈कार तो यह मन जाएंगा वान और कॉस allowed एक्वल टू माइनस 2 तो अब माइनस् से माइनस तो अब कॉस एक्स माइनस तो जफ निसको बता रहा है उसकी position बता रहा है कि ये second quadrant में और third quadrant में है क्योंकि पहले में और चोथे में cause positive होता है तो ये महाँ पास बन जेगा cause inverse of one by two तो one by two इसकी value होती है five by three पे 60 पे तो अब लेकिन इसका answer हमने नकालना है second quadrant में और third quadrant में second quadrant में नकालने के लिए five minus five by three करेंगे और fourth quarter third quadrant में नकालने के लिए five plus five by three करेंगे उससे required solution आजेगा हमारे पास is it clear yes sir okay चलते हैं अपने next स्वाल की तरफ next question में मारे पास यह इदर कह रहे है same मतलब pattern सभी में same use होते है code है code किसका reciprocal होता है one over ten theta तो one over ten theta यह बन गया one over under root three दोनों का reciprocal कर देंगे यह बन देगा ten theta equal to under root three तो इदर से हमारे पास आगया under root three ten theta हमारे पास रहेज़ेगा इदर से बन देगा ten inverse कि वैलियू हमारे पास किस पे होती है यह वाली वैलियू तो यह होती है सिक्स्टी पे पाई भाई थ्री पे लेकिन हम तो हमने इदर चैक यह भी करना है इसका sign counts है positive अब ten positive किस-कौर्डन में होता है first quadrant में और third quadrant में अब करने के लिए हम पाई प्लस और थरी कर देए तो यह बन देगा four pie over three solution set में हम लिख देंगे five by three and three five by three four by three के ओके यहास कि कि इसके बाद इसका। कोई से फार्ट आ है इसका प्नोप होई कि यह सचार अ का physics ठीक हो गया भी अब इसका को पूर नैक्स को स्काइब क्वेसburgh ब order तो अब इसमें हमारे पास सेखोंड second order आगी है तो इसका मतलब इसके solution हमारे पास बनेंगे दो दो possible solution बनेंगे हमारे पास तो अब यह देखें इसका 10 का हमारे पास उसने खतम करना है कर किया है ल Completely ज sorting लिए अब स्किए उर्ट किया बन गया अबi दर से चार पार्ट बनेंगे इसके वह कैसे पुझे अब सुवाल के यह देखें दो पार्ट बन गई एक दफ़ा 10 थीटा इक्वल टू 1 ओवर अंडूर 3 और एक दफ़ा 10 थीटा इक्वल टू 1 ओवर अंडूर 3 हमने अभी 1 ओवर अंडूर 3 वाला find out किया था अब इसका जो थीटा रेफरेंस एंगल आएगा वो पाई बाई 6 आएगा 30 पे होता है यह answer न और अब यह प्लस वाल 5D आए घीक हो गया तो यह इसका मारे पास आ अगया जो हमारे पास एक पोट्शन था वो हल हो गया अब हमने देखना खिद टैन जो नेगटिव है वह किस्किस में होता है वहाता है सेकिंड में और फॉर्थ में सेकिंड और फॉर्थ में होता है तो को विडियो हो खरो नहीं चैंड किसे कीड पास चार अंसर नीए पॉसिववल और सभी इस इसकी clear हो गया मतलब वही question वही था उसमें हमने क्या किया उस part को लग लग करके उसके मतलब parts बना लिए एक दफ़ा ब्लस वाली condition में क्या बनेगा माइनस वाली condition में क्या बनेगा तो यह पहला question basically बन जाता है दोबारा कि अच्छा भी next हमारे पास चलते हैं दूसरे question की तीसा question अच्छा दूसरे के भी parts है हमारे पास दूसरे में हमारे पास अब फिर question क्या आ गया अब आ गया हमारे पास इक्वेल टू फॉर ओवर थ्री अच्छा भी next हमारे पास इसमें दोनों का स्केर रूट करेंगे स्केर रूट करने के बाद फॉर का हमारे पास स्केर रूट क्या हो गया टू और अंडरूट थ्री वैसे का वैसे प्लास माइनस आ गया अब उसी तरह हमारे पास एक दफाव प्लास वाला पोर्शन लेकि चलेंगे एक दफा माइनस वाला यह question हमने फरस्ट पार्ट में complete किया था कुसी केर हमारे पास किसका रैसिप्रोकल होता है साइन का तो इनका दोनों का रैसिप्रोकल कर देंगे यह भी क्या बन देगा अंडरूट 3 बाइ तू इधर अंडरूट 3 अब हमने देखना है कि हमारे पास जो साइन है वह किस-kिस क्वार्डRET में पहले और सेकंड्ड क्वार्डब में फोस्टीव होते हैं इन दोनों में पॉस्टीव है और नेगटिव होता है थार्ड और फौर्थ में जब इसमें करेंगे तो हमांने पास पहला रैफरेंस एंगल तो वही आ जेगा और सेकंड में हम करेंगे पाई- माइनस reference angle यह किया है अभस तर फिर सेकंड में जब दूसा पार्ट हम देखेंगे माइनस वाला तो हमने देखना है sin minus किस-किस quadrant में होता है वो 3rd में होता है और 4th में होता है यह लिखा है 3rd and 4th quadrant with reference angle accounts है पाई-बाई-3 तो थर्ड ऐड ने लिखने के लिए क्या करेंगे पाई प्लस पाई बाई